भाई रियल मैड्रिड थोड़ा तो रहम करो यार, सारे प्लेयर्स तुम्हारे पास है, विनीशियस तुम्हारे पास, रॉड्रिगो तुम्हारे पास, चुआमेनी तुम्हारे पास, कामाविंगा तुम्हारे पास, वेलवर्दे तुम्हारे पास, और उसके बावजूद और यहाँ पर अभी तो तुम mbappe भी लेकर आ रहे हो, लेकिन फिर भी तुम्हें हमारा लौंडा पसंद आ रहा है। भैया लौंडा बहुत जैसे तैसे मिला है हमें, हाथ पैर जोड़ के हमने एक टैलेंट खड़ा किया अकेडमी से, और यहाँ तुम्हारे PAPA PEREZ आकर उसको लुभाने की कोशिश कर रहे हैं। मैं किसी और की बात नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूँ Garnacho की। भाई कल रिपोर्ट्स आई हैं कि अलेहांद्रो Garnacho के पीछे यहाँ पर PAPA PEREZ पागल हो गए दीवानी लड़की की तरह, और यहाँ पर अब उनके पास एक प्रपोजल लेकर आ रहे हैं। अब देखो सिचुएशन तो डिफिकल्ट है, ऑब्वियस ही बात है, 2028 तक का कॉन्ट्रैक्ट है, लेकिन सवाल मेरा ये, खिलाओगे कहाँ यार? तुम रॉड्रिगो को टाइम नहीं दे पा रहे, तुम यहाँ पर mbappe लेकर आओगे तो और टाइट हो जाएगी सिचुएशन। बेलिंगम वेलिंगम तुम्हारे पास है पहले से, तो Garnacho खेलेगा कहाँ? और जिस एज पे Garnacho है उसको यहाँ डेवलप होने का टाइम ज़्यादा मिल रहा है क्योंकि वो रेगुलर स्टार्टर है। मैड्रिड में जाकर definitely at some point in his career, मैं एग्री करता हूँ, देखो जो बड़े प्लेयर्स होते हैं या फिर जो बड़े पोटेंशियल प्लेयर्स होते हैं वो मैड्रिड ज़रूर जाते हैं। आप जितने भी नाम उठाकर देख लो, आप हमारी, हमारे ही क्लब से डेविड बेकहम और रोनाल्डो जैसे प्लेयर्स लेकर गए हो, और आपने आपके माइकल ओवन वगैरह को भी साइन किया हुआ था, तो I get that कि आपके पास है वो काबिलियत कि आप बड़े टैलेंट्स को लुभाने में बड़े ही ज़्यादा माहिर हो। लेकिन भाई इस पॉइंट ऑफ टाइम पे अगर मैं Garnacho के करियर को देखूं और Garnacho थोड़ा भी सेंसिबल होगा, पहली बात तो ये कि इस वक्त पे Garnacho की डील सेंस नहीं बनाती, वो सिर्फ अभी Garnacho की रिसेंट परफॉर्मेंस को देखते हुए आपकी स्पेनिश मीडिया ने थोड़ा सा एक, आप बोलोगे एक न्यूज़ लीक करने की कोशिश की, देखते हैं भाई कि फैन बेस का क्या रिएक्शन आता है, United फैन बेस का क्या रिएक्शन आता है, मैड्रिड फैन बेस का क्या रिएक्शन आता है, और आपके जो नॉन इन सपोर्टिंग क्लब्स, क्लब्स के जो वो हैं आपके फैंस, जो राइवल क्लब्स के फैंस हैं, उनका क्या रिएक्शन आता है। लेकिन बाबू ऐसा है कि इस वक्त पे सिर्फ Garnacho नहीं है जिसके साथ लिंक हो रही है अभी रियल मैड्रिड, PAPA PEREZ यहाँ पर अर्लिंग HAALAND को भी लुभाने की कोशिश कर रहे हैं। और देखो मेरा तो पॉइंट यहाँ पे ये है कि अगर mbappe और अर्लिंग HAALAND एक ही टीम में आ जाएंगे तो फिर बैलन डॉर के लिए लड़ाई कैसे होगी? मतलब गुत्थम गुत्थी होनी चाहिए, लड़ाइयाँ होनी चाहिए, बाल लोचनी होनी चाहिए। और खैर HAALAND के बाल लंबे भी बहुत ज़्यादा है तो डॉगी स्टाइल करने में आ, आपके mbappe को या दो एक दूसरे को मज़ा भी आ सकता है। बट हाँ, टॉकिंग अबाउट थोड़ा सा सेंस यहाँ पे, अगर यहाँ पर देखा जाए तो अर्लिंग HAALAND जब तक है मैन सिटी में उसकी मेन वजह रुकने की होगी पेप गार्डियोला। तो पेप गार्डियोला का फ्यूचर जो है वो डिसाइड करेगा कि अर्लिंग HAALAND अभी हाल फिलहाल में एक आध साल के अंदर जाने वाले हैं क्लब से या नहीं जाने वाले। और मैन सिटी पे अगर 115 एलिगेशंस के बाद चार्जेस प्रूव हो जाते हैं और फिर उसके बाद उन पे कार्रवाई की जाती है, और अगर let's say कि पॉइंट डिडक्शन होता है, ट्रॉफीज ट्रॉफीज हटा दी जाती हैं या फिर यूसीएल से बैन कर दिया जाता है कुछ टाइम के लिए, तो यहाँ पर डेफिनेटली फिर मौका बन सकता है अर्लिंग HAALAND का मैन सिटी छोड़ के जाने का। और अभी अगर हम रिपोर्ट्स की माने तो वहां पर तो पेप गार्डियोला ये कह रहा है कि भाई इसके रिलीज, मतलब जिसके जो कॉन्ट्रैक्ट में रिलीज क्लॉज है उसको हटाओ यहाँ से। तो अगर ऐसा हो जाता है तो things will get more much more difficult for other clubs to get their hands on Erling Haaland. But having said that, यहाँ पर देखो मेरा ये मानना है कि अगर किलियन mbappe रियल मैड्रिड जा रहा है, I don't think Erling Haaland को वहां जाना चाहिए। जा सकता है, रियल मैड्रिड का पुल पावर इंसेन है, वो कुछ भी कर सकते हैं। उन्होंने जिडान, फीगो, David Beckham, R nine, सारे खिलाड़ी एक टाइम पे लाके रखे थे गैलेक्टिको एरा में। तो PAPA PEREZ अगर अपनी पे आ गए, इतना तो मैं पता कि PAPA PEREZ उहाँ देखेंगे ना धुआं और कर देंगे बस स्वाहा। तो यहाँ पर लेकिन एक चीज़ आपको माननी पड़ेगी कि अगर ये दोनों खिलाड़ी एम्बिशियस हैं और ये दोनों खिलाड़ी एक लेगेसी बनाना चाहते हैं, और अगर बार्सिलोना थोड़ी सी भी सेंसिबल है ना इस वक्त पे, तो डेफिनेटली वो ट्राई करेंगे कि अगर mbappe रियल मैड्रिड जा रहा है, जो कि जा रहा है 110% mbappe is heading over to Real Madrid. लेकिन हाँ ये है कि वो कछुए की ना चीज़ें बदलती रहती हैं, ऐसे ऐसे इधर उधर होती रहती हैं, तो जब तक वो पहुंच नहीं जाता तब तक आप उस पर कुछ बोल नहीं सकते कि भाई होने वाला है नहीं होने वाला है। लेकिन हाँ, अगर mbappe जा रहा है रियल मैड्रिड तो बार्सिलोना ही वो क्लब होना चाहिए जहां पर आपके किलियन mbappe को जाना चाहिए, क्योंकि ला लीगा रिवाइव होगी, ला लीगा में जो राइवलरी है वो चाहिए उसकी हाइप को वापस से लाने के लिए, क्योंकि आजकल एल क्लासिकोस जब होते हैं ना तो वो ओल्ड टाइम वाली वो एक फीलिंग नहीं आती, क्योंकि रोनाल्डो वर्सेस मेसी नहीं है, पेपे वर्सेस आपका आप बात करोगे यहाँ पे पुयोल नहीं है, सर्जियो रामोस वर्सेस पिके नहीं है, और चलो मिडफील्ड बैटल तो अभी भी बढ़िया है, लेकिन फिर भी वो वर्ल्ड क्लास लेवल के आपके जो प्लेयर्स हुआ करते थे, जो फेस हुआ करते थे इस राइवलरी का या ला लीगा का, वो इस वक्त पे नहीं है। तो वो सबसे बड़ा सवाल है भाई कि आखिरकार ऐसा क्या रीज़न होगा जहां पर किलियन mbappe के साथ साथ अर्लिंग HAALAND भी आपकी रियल मैड्रिड लेकर आएगी, और वो लीग को किस तरीके से किल करेगा ये भी तो देखो ना, सारे बड़े खिलाड़ी एक क्लब में, और फिर उसके बाद अकेडमी ग्रेजुएट से ला मासिया से बनी वो टीम, तो सस्टेनेबिलिटी कैसे अटेन करेगी यहाँ पे बार्सिलोना। और मैं कह रहा हूँ कर भी ले, लेकिन यार वो सेलिंग पॉइंट नहीं बनेगा लीग का, क्योंकि हर कोई हर, हर वक्त पे मैड्रिड देखना प्रेफर नहीं करेगा। और एल क्लासिको जब होंगे तो ठीक है, उस वक्त पे ये होगा कि अंडरडॉग स्टोरी बनाने की कोशिश की जाएगी कि अरे यार एक टीम है जिसके पास इतने बड़े नाम नहीं, एक टीम है जिसके पास बहुत सारे बड़े नाम है, but that doesn't make sense to me. But असली मैड्रिड ही वो क्लब नहीं है जहां पर हरकतें चल रही भाई ट्रांसफर मार्केट में। Atletico Madrid भी हाईली एक्टिव है और हमारे ही लड़के के पीछे पागल है, ऑल दो कहने में थोड़ी सी शर्म सी आती है कि हमारा लड़का है, लेकिन देखो यार United के विंगर्स पिच पे अटैक करें ना करें, पिच के बाहर बहुत अटैकिंग खेलते हैं। और मैं बात कर रहा हूँ इस वक्त पे मेसन greenwood की। तो मेसन greenwood के केस में सबको पता है भाई कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि हम डिस्कस नहीं कर सकते, बहुत सारी चीज़ें जो डिस्कस की जा चुकी हैं, रिपीटेड इवेंट पे की जा चुकी हैं, और इस वक्त पे जो हालात हैं उसको देखते हुए यहाँ पर United कैपिटलाइज करने की कोशिश करेगी greenwood के केस में। अगर अच्छा ऑफर आता है, पैसा ऐठा ऐठा जाएगा। अब यहाँ पर Atletico Madrid क्योंकि जाओ फेलिक्स के साथ कंटिन्यू नहीं करेगी, और जाओ फेलिक्स के करेगी क्या भाई, मतलब वो प्लेयर जो आपके होम पे आकर आपको मतलब सेल, आपके सामने सेलिब्रेट कर रहा है गोल स्कोर करके, जबकि ही still an Atletico Madrid player, on loan ही गया हुआ है। बट that shows कि भाई अब Atletico मूव करना चाहती है आपके जाओ फेलिक्स से, लेकिन उस केस में यहाँ पर आपके मेसन greenwood की पॉसिबिलिटी बढ़ती जा रही है टू Atletico Madrid। और डिएगो सिमियोनी के अंडर मेसन greenwood खेलते हुए देखने में मजा भी बहुत आएगा, क्योंकि he can play in multiple positions, he is a very versatile player, he can play as a right winger, he can play as a, आप बोलोगे, singular number 9, and he can also play in a double pivot role as well. अगर आप आगे जाको देखोगे जाके ना तो टू फॉरवर्ड्स अप टॉप भी आप खिला सकते हो उसको। तो जो Atletico का सिस्टम है, जो डिएगो सिमियोनी का सिस्टम है, उसमें बहुत ही बखूबी तौर पे फिट होते हैं आपके मेसन Greenwood. अब सवाल ये खड़ा होता है कि आखिरकार मेसन Greenwood के लिए कितना पैसा डिमांड करेगी manchesterunited, क्योंकि जो रिपोर्टेड प्राइस है वो बोला जा रहा है कि anything less than 50 million United won't accept it, लेकिन हाँ नेगोशिएबल हो सकता है, वो 40-45 मिलियन तक मेसन Greenwood को बेचा जा सकता है। अब यहाँ पर देखो मेसन Greenwood के पास पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है, United फैन बेस बटा हुआ है मेसन Greenwood के केस में कि भाई उनको लेकर आना चाहिए यहाँ पर और इंटीग्रेट करना चाहिए, क्योंकि आपको फॉरवर्ड लाइन में प्लेयर्स चाहिए ही चाहिए। और आधा फैन बेस कह रहा है नहीं भाई ऐसे कैरेक्टर के या फिर जिनके ऊपर ऐसे सीरियस एलिगेशंस लगे हो, भले ही प्रूव ना हुए हो, लेकिन एलिगेशंस अगर लगे तो उसमें क्लब की इमेज काफ़ी ज़्यादा टार्निश होती है। लेकिन ये सारी चीज़ें ना एथिकल बेसिस पे नहीं चलती, मोरल बेसिस पे नहीं चलती, ये सारी चीज़ें चलती हैं आपके फाइनेंशियल बेसिस पे। अब अगर मेसन Greenwood रुकता है तो बहुत सारे ब्रांड्स ऐसे होंगे जो कतराएंगे United के साथ स्पॉन्सरशिप डील आपकी एग्री करने में। और ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि आप देखो जब मेसन Greenwood का सीन हुआ था तो नाइकी फुटबॉल ने और जितने भी उसके स्पॉन्सर्स थे सबने पल्ला झाड़ लिया था मेसन Greenwood से। तो यहाँ पर डेफिनेटली आप बोलोगे, और टेजोस वगैरह वेजोस की जो डील थी वो भी अधर में लट गई, लटक गई थी। तो इस वक्त पे नई मैनेजमेंट ये रिस्क नहीं लेना चाहेगी क्योंकि उनको पैसा चाहिए है। They will try to get more and more sponsors on board, और अगर Greenwood की वजह से वो स्पॉन्सर्स ऑन बोर्ड आने से मना करते हैं, I think long run में हमें काफ़ी इंपैक्ट कर सकता है एक प्लेयर के ऑब्सेशन के चलते। Although I would like to keep Mason Greenwood in the club, I would like to you know build a team with the young players. आपके पास कोबी मेनो है, Garnacho है, रैसमस हॉयलैंड है, उसके अलावा आप देखोगे यहाँ पर आपके बाकी प्लेयर्स भी काफ़ी यंग ही हैं अगर देखा जाए, क्योंकि कमवाला है आपके पास, लीचा भी काफ़ी यंग है, डेलो भी यंग है। तो यहाँ पर एक सुपरस्टार्स की टीम बना सकते हैं हम, फ्यूचर सुपरस्टार्स की टीम। लेकिन उस, उन फ्यूचर स्टार्स में मेसन Greenwood का जो एक नाम है वो शायद इस वक्त पे शामिल नहीं किया जाएगा कॉन्सिक्वेंसेस को मद्देनज़र रखते हुए। और ऐसा नहीं है कि यहाँ पर अभी भी इस पॉसिबिलिटी को रूल आउट किया जा सकता है कि नहीं Greenwood रुक नहीं सकते, बिल्कुल रुक सकते हैं। लेकिन क्या ये तगड़ा गैम्बल, ये एक आप बोलोगे डू और जो डाई सिचुएशन अभी हम बना सकते हैं अपने लिए, क्या उसमें हम बेटर डिसीजन ले पाएंगे? और मेरे ख्याल में टेन हैग का डिसीजन जो होगा बेसिकली कि टेन हैग अगर रुकते हैं तो टेन हैग क्या चाहते हैं अपनी टीम से, कौन से कौन से प्लेयर्स चाहते हैं और उनका क्या एक्सपेक्टेशन है यहाँ पर अपनी हायर मैनेजमेंट से Greenwood के केस में, वो भी डिसाइड करेगा फ्यूचर। और अब, अब, अब आप यहाँ पर देखो कि अगर हम बाकी क्लब्स के ट्रांसफर्स की बात करें तो आपको पता होगा यार कि United मार्केट में अवेलेबल है आपके सेंटर बैक्स के लिए, लेकिन आपकी बाकी टीम्स भी अवेलेबल है। आप यहाँ पर देखो कि सेंटर बैक के लिए आपकी चेल्सी भी जाएगी, सेंटर बैक के लिए आपकी आर्सेनल भी जाएगी और सेंटर बैक के लिए आपकी लिवरपूल भी जाएगी। और बहुत सारे कॉमन नाम है जो इन सारे क्लब से लिंक हो रहे हैं। आपको याद होगा कि तब आपकी तोदीबो की लिंक जो आए थे वो चेल्सी से भी आए थे, आपके तोदीबो के लिंक आर्सेनल से भी आए थे। एंड इस वक्त पर अगर मैं देखूं तो यहाँ पर गोंचालो इनासियो, एंटोनियो सिल्वा, ये सारे के सारे प्लेयर्स इन सारे क्लब से लिंक हो रहे हैं। और यहाँ पर United के केस में तो आप बोलोगे कि हर एक नाम हमेशा लिंक होता भी इसीलिए क्योंकि उसकी मार्केट वैल्यू आपके सेलिंग क्लब को बढ़ानी होती है। तो आसान है, United से नाम जोड़ दो और अपना आराम से आप हाइप कर सकते हो अपने प्लेयर को। और मार्केट में अगर United जा रही है उसके प्लेयर के पीछे तो कंपटीशन ऑलरेडी बढ़ जाता है, क्योंकि United रेडी हो जाती है, मतलब अभी तक रेडी हो जाती थी ओवर द टॉप जाके पे करने के लिए। I hope ये कल्चर चेंज हो हमारा अब इस सीजन में आते आते, क्योंकि नई मैनेजमेंट के साथ हम ओवर पे नहीं कर सकते एंड हमारे पास वो क्वेश्चन है भी नहीं ओवर पे करने का। लेकिन इन सारी बातों के अलावा थोड़ी सी अगर हम अब एथिक्स वगैरह की बात करें और अगर हम Premier League में जो चल रहा है, दबे कुछ लोगों को और दबाया जा रहा है, मतलब होता नहीं है कि भाई एक लोअर मिडिल क्लास का बच्चा है, ठीक है, और उसको अपने फ्रेंड सर्कल में ताने वाने सुनने पड़ते हैं। क्यों? क्योंकि भैया उसके पास पैसा नहीं है, वो उसके रईसजादों के साथ दोस्ती हो गई है। तो वही है कि Premier League रईसजादों की एक टोली है और उन रईसजादों की टोली में कुछ जो आप बोलोगे अंडर प्रिविलेज किड्स हैं, अंडर प्रिविलेज आपके क्लब्स हैं, उनको दबाया जाता है, बार बार सप्रेस किया जाता है एग्जाम्पल देने के लिए कि भाई ऐसा हो सकता है तुम्हारे साथ भी। लेकिन जो बड़े टॉप डॉग्स हैं, चाहे वो United हो, चाहे वो चेल्सी हो, चाहे वो सिटी हो और चाहे वो आपकी लिवरपूल हो, ये सारे क्लब्स पे गाज नहीं गिरती। स्पेशली अगर आप 115 चार्जेस लिए बैठी मैन सिटी की बात करोगे तो मैं यहाँ बात कर रहा हूँ नॉटिंघम Forest और एवर्टन की। ऑलरेडी एवर्टन को 6 पॉइंट का डिडक्शन दे दिया था, नॉटिंघम Forest को भी अब 6 पॉइंट का डिडक्शन दे दिया गया है, which worsen up their situation in the Premier League table, क्योंकि अब वो रेलीगेट हो सकते हैं और कमबैक करने का मौका भी बहुत कम है और मैचेस भी काफी बड़े बड़े अभी उनके सामने बैठे हुए हैं। उसके बाद अगर मैं एवर्टन की बात करूं तो वहां पे फर्दर मोर सिक्स पॉइंट का डिडक्शन एक्सपेक्ट कर सकती है एवर्टन, क्योंकि यहां पर Premier League जो आपकी है वो उनके ऊपर शिकंजा कसना चाह रही है। अभी तीन दिन पहले रिपोर्ट पड़ी थी कि जो आप, आपके एफएफपी रेगुलेशंस हैं उनको थोड़ा सा लूजन अप किया जाएगा टीमों को थोड़ा रिलैक्सेशन देने के लिए। तो ये रिलैक्सेशन किन टीम्स को मिलने वाला है? क्या ये नीचे बैठी टीमों को मिलेगा जो जो इतना रेवेन्यू प्रोड्यूस नहीं करते, जो इतना फैन बेस इकट्ठा नहीं करते, या ये उन टीमों को मिलेगा हमारे क्लब को या मैन सिटी जैसे क्लब्स को जो कि प्रिविलेज्ड हैं, जिनके पास ग्लोबल फैन बेस है, जो रेवेन्यू जनरेट करके देते हैं। और देखो ultimately it comes down to the money business. सीधी बात है, बहुत ही सीधी बात है। आप यहां पर किसी भी क्लब को देखोगे, जो क्लब अभी प्रिविलेज है उसके पास आपका फैन बेस है पैसा कमाने के लिए, और यहां पर वो अभी अगर आप देखोगे आपके यूसीएल रिप्रेजेंटेशन इसी चक्कर में 115 चार्जेस वाला जो अभी सीन चल रहा है ना, इतना डिले हो रहा है। I am not saying कि मैन सिटी गिल्टी है, लेकिन अगर आप यहाँ पर एवर्टन को, नॉटिंघम को इन सारे छोटे छोटे चार्जेस के लिए, सिंगुलर चार्जेस के लिए पनिश कर रहे हो, तो 115 चार्जेस लिए बैठी मैन सिटी को डेढ़ साल हो गया उस डिसीजन को आए हुए, अभी तक आपने एक एक्शन नहीं लिया उसके ऊपर। ये दिखाता है कि आ, अंत में आते आते ना, एंड में आते आते पीटा उन्हें ही जाता है जो पिटने के लिए बने होते हैं। बने होते हैं कौन? वो जो कमजोर हैं, और जो ऊपर बैठे लोग हैं आप उनको पंचिंग बैग की तरह नहीं ट्रीट कर सकते, क्योंकि आप उनको पंचिंग बैग की तरह ट्रीट करोगे तो कंक्रीट को हिट कर रहे हो, चोट आप ही को लगेगी। तो वही वाली सीन है अभी यहाँ पे। बट आप लोग बताइए इतने सारे न्यूज़ के बीच में आपका Garnacho वाली डील, अर्लिंग HAALAND और mbappe वाला सिनेरियो पे क्या ओपिनियन है, और यहाँ पर आपको क्या लगता है कि हमें Greenwood के साथ क्या करना चाहिए, एंड ये जो नॉटिंघम Forest और एवर्टन के साथ हो रहा है क्या ये सही है या नहीं है। बाकी अगली वीडियो में मिलूंगा आपके साथ। सब्सक्राइब करना मत भूलेगा अगर आपको वीडियो पसंद आई है, एनर्जी पसंद आई है, और ऐसे ही फुटबॉल कंटेंट मैं आपको देता रहूंगा। चलिए bye bye, take care, hit that bell icon, subscribe to one MUFC.